तो स्वागत है आपका इस हिस्ट्री के क्लास में। और आज के क्लास में क्लास ट्वेल्व का इतिहास का हम लोग जो भी आपका मन का मटका जो भी चीज़ें पढ़ना है उस लेसन के बारे में फर्स्ट टॉपिक के बारे में जानने वाले हैं। और इसका objective आपको याद नहीं करना है, जो एग्जाम में आएगा वही क्वेश्चन यहाँ पे है, ठीक है। और इसका फ्री ऑफ कॉस्ट अगर आप नोट्स चाहते हैं बाबू, पूरा का पूरा नोट्स ही आपको मिल जाएगा Gyapan Academy के Telegram चैनल पर जा करके ये पूरा का पूरा डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। और एग्जाम के एक दिन पहले इस पूरे हिस्ट्री और ज्योग्राफी को एक बार रिवीजन आपको हम करा देंगे, आप वैसे डाउनलोड भी इसको कर लेंगे। अब रही बात की आपको दिमाग में एक डाउट चलेगा ये कि आखिरकार इस क्वेश्चन का आंसर सर मान लीजिए कंटेंट थोड़ा सा पढ़ा दीजिएगा तब ना, तो नीचे इसका नोट्स भी है, उसके लिए टेंशन नहीं लेना। सिंधु घाटी, सबसे पहले सिंधु घाटी जब खोजा गया तो आया अंग्रेज और ट्रेन का पटरी बना रहा था। ट्रेन का पटरी जब बिछा रहा था बाबू, उस वक्त उसको ईंट की ज़रूरत थी, तो ईंट वही ज़मीन के नीचे से निकलने लगा। वो गधा का कि ज़मीन के नीचे से ईंट निकाल करके ट्रेन के पटरी में लगा दिया, ठीक है। उसको पता नहीं चला कि वो ईंट क्यों निकल रहा है। आखिरकार पहले वहाँ कभी घर था, घर था बाबू यहाँ, वही है सिंधु घाटी की सभ्यता जो बहुत दूर में यहाँ पे पूरा का पूरा त्रिभुजाकार टाइप का ये फैला हुआ है, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले कहाँ खोदा गया? तो सबसे पहले एक नंबर में हड़प्पा खोजा गया था। कौन? हड़प्पा। और दूसरे नंबर में हो मोहनजोदड़ो, याद रखिएगा। तो सबसे पहले खोजा गया स्थल क्या था? हड़प्पा। यहाँ पे हो जाएगा आपका सिंधु घाटी में खोजा गया सबसे प्रथम स्थल हड़प्पा हो जाएगा। यहाँ पे पूरा का पूरा लिख दिए। गुजरात में चार स्थल है, रंगपुर, धौलावीरा, लोथल और सुरकोटदा। इसका ट्रिक है रंग धोलो सूरदास। क्या है? रंग धोलो सूरदास। तो रंग से रंगपुर, धोलो से धौलावीरा, लो से लोथल और सूरदास से सुरकोटदा। ये गुजरात में चार इलाका पड़ता है, ये याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ देखिए ये रोपड़, रोपड़ पूछेगा कहाँ है, तो रोपड़ यहाँ पे आप बताइए सबसे ज़्यादा खेती पंजाब में होता है ना, रोपा जाता है तो रोपड़। बनवाली, हमार वाली या बनवाली जो भी कह सकते हैं, यहाँ पे हरियाणवी वाला हो जाएगा। और यहाँ पे अगला हो जाएगा कालीबंगा। कालीबंगा राजस्थान में है, ठीक है। कालीबंगा की खुदाई किसने कराई? तो एक ट्रिक है कि काली बीबी चूड़ी मांगे, तो यहाँ याद देखिए काली बीबी, तो बीबी से बीबी लाल इन्होंने बनाया था, ठीक है। काली बीबी तो काली बीबी, बीबी लाल ने खोजा था। और बीके थापड़, जब बीबी की चूड़ी मांगी तो एक के थापड़ मारिएगा ना, तो एक के थापड़ नहीं याद करके बीके थापड़, तो बीबी लाल और बीके थापड़ ये दो आदमी ने क्या किया था, मतलब यहाँ पे सॉरी कालीबंगा का खुदाई कराया था, ठीक है। चलिए यहाँ देखते हैं, यहाँ टिक भी लगा दिया। हड़प्पा का समय अवधि कब से कब तक था? तो छब्बीस सौ से लेकर उन्नीस सौ तक आपकी किताब में दिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हल का साक्ष्य कहाँ मिला है? तो हल का साक्ष्य बनवाली में मिला है, वहाँ पे हल का साक्ष्य देखने को मिला। बनवाली कहाँ है? हरियाणा में है, लिख लीजिएगा, हमार वाली हरियाणा वाली, ठीक है, बनवाली, ये वाला याद रखिएगा, बनवाली। अगला देखिए यहाँ पे अगला यहाँ पे हो जाएगा बनवाली, जो कि रंगोई नदी के किनारे है। बनवाली किसके? रंगोई नदी के किनारे है। कोई भी घर बनता है तो रंगाता है ना, रंगाता है तो घर यहाँ पे देखो, घरों में सोखता, कोई भी घर बनेगा तो सोखता बनाओगे, सड़क भी बनाओगे लेकिन सड़क टेढ़ी मेढ़ी रहा था उसमें, ठीक है, और रंगवाओगे भी तो बनवाओगे तब ना, तब बनवा यानी बनवाली रंगोई नदी के किनारे है। घर में सोखता कहाँ मिला है? तो यहीं पे बनवाली में। टेढ़ी मेढ़ी सड़कें कहाँ पे? मिट्टी का हल यहीं पे मिला है, ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर। और कालीबंगा, कालीबंगा में जुता हुआ खेत मिला है। क्या मिला है? हल से जुता हुआ खेत। और वो भी किस टाइप का जोताया था तो बता रहे हैं, इस तरह से जोताया था, इस तरह से एकदम लाइन से एकदम ऐसे सीधा सीधा ऐसे जोताया था, ठीक है। तो बताओ ये थोड़ा थोड़ा चेस की तरह लग रहा है कि नहीं, शतरंज की तरह। तो कालीबंगा में शतरंज आकार का, जिसे ग्रिड कहते हैं, शतरंज आकार के खेत को ग्रिड कहते हैं, जो नब्बे डिग्री पर काटता है, ठीक है। तो ये आपको हम पूरा का पूरा यहाँ बता दिए हैं, यहाँ लिख भी दिए हैं, बी के थापड़, ए के थापड़ सब लिख दिए हैं, कौन खोजा है, बीबी लाल, ए के थापड़। पंजाब रोपण, अब बताइए, आप बताइए थोड़ा देखिए, पंजाब रोपण, रो पड़ते हो तुम, क्या करते हो? रो पड़ते हो जब तुम्हें लजा आता है, लजा जाते हो तो, तो सतलुज कहाँ है? तो सतलुज रोपड़ किस नदी के किनारे? तो सतलुज नदी के किनारे। जब तुम रो पड़ते हो, रोते हो, लजा करके रोते हो, है कि नहीं? याद रखिएगा ये। यहाँ पे क्या मिला है? तो मानव के साथ पालतू कुत्ता को रोपड़ में रोप दिया गया था, दफना दिया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हड़प्पा के किस स्थान पर जोता हुआ खेत मिला है? तो ये कालीबंगा, ठीक है, याद रखिएगा कालीबंगा में मिला है जोता हुआ खेत। धौलावीरा कहाँ है? तो रंग धोलो सूरदास, धौलावीरा यहाँ ऊपर गुजरात में है। यहाँ गुजरात में चार स्थल मिला है खुदाई में, याद है, धौलावीरा, सूरकोटदा, लोथल और रंगपुर। तो यहाँ धौलावीरा कहाँ है? गुजरात में है, ये याद रखेंगे। चलिए, धौलावीरा में जलाशय मिला है, क्या मिला है? जलाशय, माने कि स्विमिंग पूल मिला है, ठीक है। सिंधु घाटी का सबसे बड़ा स्थल धौलावीरा है। ये चारों तीनों कहाँ मिला है? गुजरात में मिला है। बनवाली किस राज्य में? बनवाली हरियाणा वाली, ये हो जाएगा हरियाणा में, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की मुहरें किस चीज़ की बनी होती है? सेलखड़िया की बनी होती है। यहाँ पे मुहर देख सकते हैं, सेलखड़िया की बनी है, ठीक है। अगला यहाँ क्वेश्चन देखिए, ग्रिड, देखिए तो ग्रिड हड़प्पा सभ्यता के दौरान कस्बों का की योजना ग्रिड की पद्धति में बनती है। तो ग्रिड का पद्धति पद्धति माने स्क्वायर, शतरंज टाइप का। देखिए तो सब घर स्क्वायर में बना है ना, सब सब कुछ स्क्वायर में बना है, एकदम चरकोन टाइप का, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा आयतकार टाइप का या स्क्वायर टाइप का या रेक्टेंगल कह सकते हैं, बना है। ग्रिड पत्ती एक दूसरे के समकोण पर काटती है, ये भी बात आप याद रखें। लोथल किस नदी के किनारे? लोथल आपको भोगवा नदी के किनारे है, ठीक है, याद रखिएगा किस नदी के किनारे? भोगवा नदी के किनारे है। चलिए, लोथल भोगवा नदी के किनारे है। इसे एस आर राव ने गुजरात में खोदवाया था, ठीक है, एस आर। अब एक और चीज़ आपको बता दें, ये जो लोथल इलाका है ना, लोथल, यहाँ पे ही बंदरगाह वगैरह मिला है। क्या मिला है? बंदरगाह, याद रखिएगा, जिसे आगे चल के देखेंगे बहुत सारा क्वेश्चन मिलेगा। भारतीय पुरातत्विक, सबसे पहले भारत में पुराना पुराना चीज़ों को खोदने का काम कनिंघम ने किया था। किसने किया था? कनिंघम ने। बढ़िया से ककई से साफ करके, कंघी से, ठीक है, याद रहेगा, कंघी से, और तब उसको ईंटा को निकाला था ताकि एकदम साफ रहे। तो कनिंघम ने भारत में पुरातत्विक के पिता कहा जाता है, ठीक है। यहाँ देख लीजिए, पुरातत्विक के पिता कनिंघम, इतिहास के पिता हेरोडोटस, ठीक है। और पाषाण काल, सबसे पहले पत्थर की चीज़ें खोजा कौन? रॉबर्ट ब्रूस, क्योंकि ब्रश से ही साफ कर रहा था, ठीक है। और करसाइल ने मध्य पाषाण काल की खोज की है। मोहनजोदड़ो के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए कि मोहनजो, देखिए तो कितना आसान है। देखिए मोहनजोदड़ो में ना बड़ी लोग पूजा वगैरह करते थे, तो पूजा करेंगे तो भाई इसका मतलब कि उस समय पंडित जी लोग थे। अब पहले के ज़माने में पंडित जी लोग बड़ी परेशान भी किए हैं, ठीक है, ये नहीं खाना है, वो नहीं खाना है, ये नहीं करना है, जबकि इस दुनिया में आप सब आज़ाद हैं, जो करना है, जो धर्म अपनाना है, जैसे रहना वैसे बाबू कर सकते हैं, आप अपने आज़ाद है। लेकिन उस समय मोहनजोदड़ो में ज़्यादा पंडित जी लोग चलाए। इसकी खुदाई 1922 में हुआ था राखल दास बनर्जी द्वारा, जो सिंधु नदी के किनारे है, ठीक है। अब देखिए सिंधु का सबसे बड़ा नगर यानी सबसे बड़ा शहर पूरे सिंधु में, यहाँ पूरा सिंधु है ना, सबसे बड़ा शहर कौन था? मोहनजोदड़ो था। क्या क्या मिला है तो सुनिए, पुरोहित माने पंडित जी लोग, पहले तो पंडित जी लोगों का घर मिला है। अब पंडित जी लोगों का इज्जत सब लोग करता है, तो उनके नहाने के लिए घरे में कुआं खोदवाया गया। विशाल स्नानागार, माने क्या स्नानागार समझ रहे हो ना, माने स्विमिंग पूल भी उनके लिए, देखिए कितना व्यवस्था उन लोगों को दिया गया था। फिर नहाने के बाद उनको सूती बस, सूती बस के बाद खूब बढ़िया से खाएंगे। और स्वास्तिक चिन्ह, स्वास्तिक चिन्ह ऐसे होता है, ऐसे को क्या बोलते हैं? स्वास्तिक चिन्ह। अब पंडित जी हैं तो ये चिन्ह रखबे करेंगे, चिन्ह ले करके और पशुपति शिव भगवान की पूजा करते हैं। ये सब मोहनजोदड़ो वाला में मिला है। और जब जाते हैं तो चौड़ी सड़क है भाई, उनके लिए बहुत चौड़ा सड़क है, जा करके मीटिंग में बैठेंगे, सभागार भी है। और देखना पहले के राजा लोग खूब बढ़िया सभा बना करके बीच में डांस कराते थे। तो कांसे की नचनिया यानी नर्तकी मिली है और तांबे का ढेर, तो यह पूरा का पूरा मोहनजोदड़ो में मिला है, ठीक है। चलिए, और हड़प्पा में देखिए क्या मिला है। हड़प्पा थोड़ा सा गरीब वाला इलाका है, क्या है? गरीब वाला। हड़प्पा कौन चीज़ देख रहे हो? हड़प ले रहा है, हड़प्पा गरीब वाला इलाका है। 1921 में दयाराम साहनी ने इसे खुदवाया था, जो रावी नदी के किनारे। इसका ट्रिक हम बता देंगे, टेंशन नहीं लेना। पाकिस्तान में पड़ता है, गोमरी जिला में, ठीक है। ये सब हटाइए इसको। का का मिला है तो गरीबों का सामान, कुम्हार का चाक मिल गया, ठीक, तो कुम्हार गरीब है। श्रमिक आवास माने गरीब, उसमें मिला था पंडित जी लोगों के लिए पुरोहित आवास, और इसमें श्रमिक माने मजदूरों का घर। लकड़ी की ओखली मिली, ये वाला एग्जाम में पूछेगा। आर एच थर्टी सेवन कब्रस्तान, गरीब को किसी तरह दफना दिया जाता था। स्वास्तिक चिन्ह भी मिला। अनाज तो खाने, ये भी तो खाएंगे, लेकिन ये देवी की पूजा करते थे, ठीक है, ये शंकर भगवान की नहीं, देवी की पूजा हड़प्पा वाले करते थे। लकड़ी का ताबूत मिला है जिसमें लोगों को दफनाया जाता है, और हाथी का कपाल मिला है, मुड़ी मिला है, सर मिला है, ठीक है, हड़प्पा में।
हड़प्पा की खुदाई किसने कराई है? तो हड़प्पा की खुदाई यहाँ पे दयाराम साहनी ने कराया है। इसका ट्रिक क्या है, ये ट्रिक आगे हम लोग को देखने को मिलेगा। 1921 में साहनी ने कराया था रावी नदी के किनारे, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी के निवासियों को किन धातु का ज्ञान नहीं था? लोहा नहीं जानते थे, सब जानते थे लोहा के बारे में, क्योंकि लोहा के बारे में वैदिक काल में जाना गया। यहाँ देख भी लीजिएगा, ये सोना चांदी कांसा टीन वगैरह सब कुछ जानते थे, सिर्फ कौन नहीं जानते थे? ये आयरन, आयरन माने लोहा से अनजान थे। ये समझ में आया। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो अभी यहाँ ऊपर हम आपको बताए थे कांस्य युगीन सभ्यता है, कांसा मिलता था, कांसा का चीज, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? कांस्य युगीन सभ्यता, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग किसके उपासक थे? हड़प्पा किस देवी की? तो मातृ देवी की पूजा करते थे, और मोहनजोदड़ो शिव की पूजा। हड़प्पा सभ्यता का प्रारूप क्या था? हड़प्पा भी शहरी था और मोहनजोदड़ो भी शहरी था, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज किसने की? दयाराम साहनी ने की थी, याद रखिएगा दयाराम साहनी। फटाफट क्वेश्चन, अब इसका ट्रिक देखिए पूरा हड़प्पा का, गोरी हंस के पाकिस्तान खोदी, इससे हो जाएगा। अब ये हड़प्पा का ट्रिक है, कैसे याद रखिएगा? तो गो से हो जाएगा गोमरी जिला, ठीक, री से हो जाएगा रावी, हो जाएगा कि नहीं, रावी नदी, ह से हड़प्पा है और स से साहनी ने खोजा था, और कहाँ खोजा था? पाकिस्तान में। तो गोरी हंस के पाकिस्तान खोजी से याद रख सकते हैं। यहाँ देखिए हड़प्पा किस नदी के किनारे? तो गोरी, री कहीं है इसमें, रावी नदी, तो रावी नदी यहाँ पे टिक मार लीजिएगा। और अच्छा लगे तो प्लीज़ एक बार थोड़ा सा, थोड़ा देर के लिए वीडियो ऐसे चलते दी, चलने दीजिए और एक बार लाइक को ज़रूर दबा दीजिए, इससे मोटिवेशन मिलेगा और आपको और भी शानदार ट्रिक हम बनाएंगे, एक्साइटेड रहेंगे। हड़प्पा सभ्यता का सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो वहाँ पे नगर योजना था, वास्तुकार नगर था, नगर माने शहर। हड़प्पा सभ्यता पाकिस्तान के किस जिले में है? तो आप बताइए, गोरी, गोमरी, यहाँ ना गो अरी दोनों दिया है ना यहाँ पे, तो गोमरी जिला हो जाएगा। चलिए अगला है, सिंधु घाटी की सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन है? तो यहाँ ऑप्शन में देखिए, यहाँ सिंधु घाटी में हो जाएगा, सिंधु घाटी में मोहनजोदड़ो सबसे बड़ा स्थल है, ठीक है। कहीं कहीं धौलावीरा भी देता है, तो शहर नगरीय ये हो जाएगा, धौलावीरा ही होगा सबसे बड़ा स्थल, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों में सर्वप्रथम किस स्थल का उत्खनन हुआ है? सबसे पहले हड़प्पा खोजा गया, दो नंबर में मोहनजोदड़ो खोजा गया था, तो ऑप्शन नंबर ये आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए, सिंधु घाटी में गोदीवाड़ा का प्रमाण कहाँ मिला? गोदीवाड़ा माने सबसे पहले आ, क्या बोलते हैं, बंदरगाह कहाँ मिला? तो लोथल में, क्योंकि लोथल इस साइड पड़ता है ना, तो यहीं पे ना इधर से समुद्र है, तो समुद्र के किनारे जो पड़ेगा वही ना होगा बंदरगाह। इससे देखो लोथल गोदीवाड़ा बंदरगाह को कहते हैं, यहाँ लिख भी दिए हैं, ठीक है। लोथल बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है।
किस सिंधु स्थल में सूती कपड़े का साक्ष्य मिला है? आप बताइए। तो आपको बताया था ना पंडित जी लोग मोहनजोदड़ो वाला, ठीक है। अब मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मुर्दों का टीला, जब खोदा गया तो खाली कंकाले मिला, ठीक है। तो मुर्दों का टीला, मर्दों का टीला नहीं, मुर्दों का टीला, ठीक है, मुर्दों का टीला, ये याद रखिएगा। एक मिनट, चलिए अब यहाँ देखिए, यहाँ पशुपति नाथ की पशुपति सॉरी पशुपति की पूजा और काशी के नर्तकी नचनिया। मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया गया था, किसने किया था मोहनजोदड़ो का? तो ई तो हो गए दयाराम साहनी हो गए हड़प्पा का, लेकिन उसका राखल दास बनर्जी, ठीक है, पंडित जी लोग उनको रख लिए थे, तो राखल दास बनर्जी याद रखिएगा। यहाँ देखिए मोहनजोदड़ो 1922 में खोदा गया था, ठीक है, राखल दास बनर्जी। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे, यहाँ पे सिंधी भाषा बोला जाता है क्योंकि ये किस नदी के किनारे है? सिंधु नदी के किनारे, इसीलिए यहाँ पे सिंधी भाषा बोला जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो वही सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है। आप कमेंट कीजिएगा आपको याद हो जाएगा बाबू, आप नहीं कीजिएगा आपको नहीं याद होगा। हम अभी आपको उतना मोटिवेट नहीं कर रहे हैं क्योंकि समय कम है और काम बहुत ज़्यादा है, ठीक है। मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? सिंधी भाषा का शब्द है क्योंकि सिंधु नदी के किनारे। लोथल कहाँ है? तो लो रंग धोलो सूरदास, ये चारों का चारों कहाँ पे है? ट्रिक के अनुसार रंग धोलो सूरदास गुजरात में है, ये चारों गुजरात में है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं। प्राचीन इतिहास का निर्माण यहाँ पे निर्माण किया गया था, किस क्या देख करके किया गया था? तो ये सब हो जाएगा इनमें से सभी, कहीं कहीं पुरातात्विक विद्या लेकिन सब कुछ देख करके किया गया था इतिहास का निर्माण। कालीबंगा भारत के किस राज्य में है? तो काली बीबी राजस्थान में है, सॉरी हरियाणा नहीं राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। काली बीबी चूड़ी मांगे एक के थप्पड़ मुँहे लाल से, याद रखेगा। काली बीबी यानी कि कालीबंगा जो है वो घग्गर यानी सरस्वती नदी के किनारे, ये भी याद रखेगा। गंदे पानी की निकासी के लिए सुनिश्चित व्यवस्था सर्वप्रथम किस सभ्यता में? सिंधु घाटी सभ्यता में खूब बढ़िया नाला बनाया गया था, क्योंकि पंडित जी लोग का है तो अपने लिए तो व्यवस्था किए थे, अब कोई पंडित जी होगा तो गुस्सा नहीं करेगा। कालीबंगा किस नदी के किनारे स्थित है? अरे यार कालीबंगा अभी बताए थे, कालीबंगा ये सरस्वती या घग्गर नदी के किनारे है, ठीक है, घग्गर, ठीक है, याद हुआ। तीस गो क्वेश्चन यहाँ हुआ। अगला क्वेश्चन देखिए, फटाफट देखते चलिए। सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नगर कौन सा है? तो यहाँ पे चार गो लोथल है, लोथल बंदरगाह है। देखिए भारत के मैप में बंदरगाह लोथल यहीं पे मिला है, ठीक है, याद है, कहीं यहीं देता, कहीं यहाँ देता है, कभी यहाँ देता है। लोथल याद रखिएगा, यहाँ पे सबसे पहले बंदरगाह मिला है, घर में कुआं वगैरह सब मिला है। सिंधु सभ्यता में नर नर्तकी, भाई सब कुछ याद रखिए, सब कुछ सुख सुविधा के बाद डांस देखते हैं मोहनजोदड़ो वाले, याद रखिएगा, अमीर वाले लोग हैं ये, हम जैसे गरीब नहीं है। सिंधु सभ्यता का किस देश के साथ व्यापारिक संबंध था? नहीं था, चीन के साथ नहीं था, याद रखिएगा, बाकी सबके साथ था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन है? तो पशुपति शिव, अधिकतर लोग इन्हीं की पूजा आज भी करते हैं, शंकर भगवान की पूजा।
यहाँ अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा अर्तक मृतकों का टीला या मुर्दों का टीला, तो मोहनजोदड़ो मुर्दों का टीला बोला जाता है, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल सिंध का बाग मोहनजोदड़ो कहलाता है? सिंध का बाग किसे? क्योंकि सिंधु नदी के किनारे है। यहाँ देखिए सिंधु सभ्यता में समाज का स्वभाव उस समय मातृसत्तात्मक था। अब कहिएगा सर ये मातृसत्तात्मक क्या होता है? देखो अभी हम लोगों को पूछा जाता है किसके लड़के हो तो पापा का नाम बताते हैं ना, लेकिन सिंधु घाटी के समय मम्मी का नाम बताया जाता था। जब भी पूछा जाता है किसके लड़के हो तो मम्मी का नाम, इसलिए वो मातृसत्तात्मक था, पितृ नहीं था, अभी पितृ हो गया है। समझ में आया? सिंधु घाटी सभ्यता किसके समकालीन नहीं है? तो ये क्रीट सभ्यता, एक नामों नहीं सुने हो तुम लोग, ये सब सुने हो लेकिन इसका नाम भी नहीं सुने हो। अगला क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता का क्षेत्र किस आकार का है? तो ये सिंधु सभ्यता त्रिभुजाकार है, ठीक है, लेकिन वही हड़प्पा की बात करेगा तो आयतकार है। हड़प्पा और सिंधु में समझ रहे हैं, भारत के नक्शा में ये पूरा का पूरा सिंधु हो गया, ठीक। सिंधु में एक जगह हड़प्पा मिला, एक जगह मोहनजोदड़ो, बहुत सारा मिला, तो सिंधु त्रिभुजाकार है, ठीक है। तेरह लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। किस नद किस सिंधु स्थल पर महिला और पुरुष को एक साथ दफनाया गया था? लोथल में ही एक साथ दफनाया गया था। इससे पता चलता है कि पहले सती प्रथा थी, पत, पति मर जाए तो साथ में पत्नी को भी दफना दिया जाता था जिंदा। लोथल में यही बार बार लोथल कई बार आया कि नहीं, लोथल में बहुत कुछ है, यहाँ पे आपका बंदरगाह है, बहुत कुछ है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए इकतालीस नंबर, यहाँ पे देख सकते हैं लोथल सिंधु का बंदरगाह है जिसे गोदीवाड़ा भी कहते हैं। युगल समाधान माने जोड़ा में दफनाया गया था। फारस का मोहर भी मिला था, क्योंकि बंदरगाह के पास व्यापार होगा तो फारस के लोग आए थे, अपना मोहर छोड़ गए, युगल समाधान। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ मिले? तो भाई बड़ा बड़ा नहाने वाला स्विमिंग पूल, पंडित जी लोग मोहनजोदड़ो बताए थे ना ट्रिक, उसके हिसाब से। सिंधु घाटी सभ्यता का जुड़वा राजधानी, यानी कि ये दोनों हो जाएगा, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, ये दो जुड़वा राजधानी साथ में लगभग खोजा गया है। एक खोजा गया है उन्नीस सौ इक्कीस में, एक खोजा गया है उन्नीस सौ बाईस में, ठीक है। यहाँ देखिए राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले? राखल दास बनर्जी बाईस में, ठीक है, याद रखिएगा। हल से जुते हुए खेत काली बीबी, याद रखिएगा, हल से जुते हुए खेत का साक्ष्य काली बीबी में हो जाएगा। किस स्थान से शतरंज शतरंज का खेल का प्रमाण मिला है? तो आपको पता होना चाहिए इस तरह हड़प्पा में इस तरह था कि नहीं, तो यही हो जाएगा, हड़प्पा में शतरंज वाला सिंबल मिला है। राम बहादुर दयाराम साहनी हड़प्पा की खोज किए थे, आपको रिवीजन भी हो जा रहा होगा। मोहनजोदड़ो की खोज उन्नीस सौ बाईस में राखल दास बनर्जी, मोहनजोदड़ो को पंडित जी लोग रख लिए थे ना। आर एच कब्रिस्तान कहाँ मिला है आप बताइए, कमेंट में इसको बताना है, क्योंकि ऊपर हम बताएं आर एच कब्रिस्तान, दो ही ऑप्शन होगा, या तो हड़प्पा नहीं तो मोहनजोदड़ो। आपको कमेंट में बताना है अगर आप ऊपर देखे होंगे तो यही कब्रिस्तान है, ठीक है। चलिए चांदी की खोज सबसे पहले हड़प्पा में हुई थी, ये याद रखिएगा, ठीक है। वैसे आंसर भी हड़प्पे होगा। घिसी हुई रेत, अगर मान लो कि रेत खराब हो गया है, बालू खराब हो गया है, अलग अलग रंग मिला उला करके पूरा एक बर्तन बनाया जाता था, पात्र बनाया जाता था, जिसे क्या कहते हैं, सेलखड़िया, झावा या फिर फयांस। तो उसे फयांस कहते हैं। फयांस किसी का नाम नहीं है, कचड़ा से बर्तन जो बनता है उस बर्तनवा का नाम है फयांस, ठीक है। 1944 में भारतीय पुरातत्विक के डायरेक्टर कौन थे? 1944 में देखा गया कि भाई जमीन के नीचे से खोदा जा रहा है तो निकाल के किस डायरेक्टर के पास रखेंगे, कौन मालिक था खोदवाने वाला, तो याद रखिएगा वहीलर थे, वहीलर, याद रखिएगा 44 में वहीलर। और अगर बात कर दे 44 आगे भी मार्शल मिल जाएंगे। 1924 में मार्शल थे, कौन थे? मार्शल पुरातात्विक विभाग के जनक थे या फिर कह सकते हैं कि उसके डायरेक्टर थे। पूरे विश्व में, विश्व के समक्ष सिंधु घाटी में नवीन सभ्यता की खोज कब, नवीन सभ्यता की खोज की घोषणा कब, किसने की? तो ये मार्शल ने। क्वेश्चन नहीं समझे ना। पूरे विश्व में, विश्व की बात करें, ठीक है, तो पूरे विश्व के समक्ष, पूरे विश्व में सबको बताया कि पता है सबसे नया सभ्यता कौन है, सिंधु घाटी वाला है भारत का। तो ये मार्शल ने बताया था। कौन? मार्शल। स्कॉर्पियो मत बोलना। तो ये बताओ सेशन बाबू आपको कैसा लगा? इक्यावन क्वेश्चन मात्र 1920 मिनट में आपको कंप्लीट हो गया। मेहनत बहुत लगा है, आंख दुख जा रहा है एडिट करते करते बहुत ज़्यादा, लगभग दो या तीन बजे नींद आ रहा है, ठीक है। प्लीज़ इसको ज़रूर सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक तो ज़रूर कीजिए, ठीक है। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। दो दिन के अंदर पूरा हिस्ट्री कंप्लीट होगा, ये मेरा वादा है, ठीक है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।